दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल के एक और प्रेस वीडियो में। तो चलो, आज फिर से खुशखबरी मिलना शुरू हुई है। आज बिल पास की फिर से शुरुआत हो चुकी है। और दोस्तों, भत्ते के लिए अब और कितने दिन इंतज़ार करना पड़ेगा, यानी कि पेमेंट को आए हुए चार महीने हो गए हैं। तो अब कब आएगा पेमेंट और क्यों रुका हुआ है, क्या करना होगा कि पेमेंट आ जाए। तो दोस्तों, सभी को यही इंतज़ार है कि पेमेंट कब आएगा और कैसे आएगा और क्यों रुका हुआ है। तो बहुत साथियों के सवाल हैं, तो आज इस वीडियो में पूरे सोल्व करने वाले हैं। तो अब तक की मई, जून और जुलाई के बिल पास और पेमेंट की अपडेट क्या रहने वाली है, तो इस वीडियो में Final update लेके आ चुके हैं। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहना। और दोस्तों, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर नए जुड़े हैं तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि जो भी अपडेट लाए वो आपके पास सबसे पहले पहुँच सके। तो दोस्तों, यहाँ पर वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों देखो, हम बिल पास को लेकर बात करेंगे, उसके बाद में पेमेंट को लेकर कि पेमेंट क्यों नहीं आ रहे हैं, चार चार मंथ हो चुके हैं। तो यहाँ पर बिल पास की बात कर लेते हैं। तो मई से शुरुआत करते हैं दोस्तों। तो मई का तो आपको पता है कि बत्तीस ज़िलों का बिल पास है, ओनली राजसमंद डिस्ट्रिक्ट का बिल अभी रोका गया है। तो अभी रुका हुआ है, बिल पास नहीं हुआ है, राजसमंद डिस्ट्रिक्ट बकाया है। बाकी पेमेंट की बात की जाए दोस्तों, तो मई के चार ज़िलों का पेमेंट आ चुका है, वह है अजमेर, बीकानेर, जालोर और इसके अलावा दौसा डिस्ट्रिक्ट का का पेमेंट आ चुका है खातों में। तो चार ज़िलों के मई के पेमेंट आए हुए हैं, बाकी और सभी ज़िले अभी बकाया हैं, पेमेंट नहीं आ रहे हैं। और बहुत से साथियों के तो दोस्तों देखो, नागौर डिस्ट्रिक्ट का अभी मार्च का ही नहीं आ रहा है। तो इनके बारे में देखो, पेमेंट के बारे में बाद में बात करते हैं। बाकी अभी तक की Final update के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर जून के दोस्तों, जून को लेकर बात करें तो जून के आज कुछ ज़िलों को फिर से खुशखबरी मिलना शुरू हुई है। एक दो दिन से फिर से सन्नाटा छाया हुआ था बिल पास को लेकर भी। तो दोस्तों आज फिर से बिल पास किए गए हैं जून 2023 के। तो आज किन किन ज़िलों के बिल पास हुए हैं, सारे दिन में सुबह से शाम तक की क्या अपडेट रही है बिल पास को लेकर, तो यहाँ पर जून की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों डूंगरपुर का लास्ट बार बिल पास किया गया था और उसके बाद में दोस्तों आज किन किन ज़िलों को खुशखबरी मिली है। तो यहाँ पर दोस्तों फाइनली आप देख सकते हो बूंदी डिस्ट्रिक्ट का मेल और फीमेल कैंडिडेटों का जून 2023 का बिल पास कर दिया गया है। तो जो भी साथी बूंदी डिस्ट्रिक्ट से हैं वो सभी अपना बिल ज़रूर चेक कर ले, उनको खुशखबरी मिल चुकी है। आज जून 2023 के बिल पास कर दिए गए हैं। बाकी दोस्तों इसके अलावा नेक्स्ट ज़िले की हम बात करें तो यहाँ पर बांसवाड़ा के लिए काफ़ी अच्छी खुशखबरी है दोस्तों बांसवाड़ा डिस्ट्रिक्ट के लिए। तो बांसवाड़ा से जो भी साथी हैं तो वह अपना अपना बिल ज़रूर चेक करें, उनके भी जून 2023 के बिल पास यहाँ पर कर दिए गए हैं। और दोस्तों देखो, मेल और फीमेल कैंडिडेटों का दोनों का बिल पास किया गया है। बांसवाड़ा डिस्ट्रिक्ट से सभी कैटेगरियों में बिल पास हुआ है।
तो दोस्तों सभी अपना अपना बिल ज़रूर चेक करें, क्योंकि बहुत से साथियों के बिल पास नहीं होते हैं, सेंड वे की वजह से उनके बिल रोक लिए जाते हैं या फिर किसी भी कमी की वजह से उनके बिल पास नहीं हो पाते हैं और वो कमेंट करते हैं कि हमारा तो बिल ही पास नहीं हुआ। तो एक बार दोस्तों अपनी अटेंडेंस को भी चेक कर ले, अगर बिल पास नहीं हुआ है तो, क्योंकि अगर अटेंडेंस में सेंड बैक आया हुआ है तो आपका बिल पास नहीं होगा, इस चीज़ का ध्यान रखें। बाकी दोस्तों डूंगरपुर में भी आज कुछ साथियों का पहले बकाया था तो उनका भी आज फिर से बिल पास हुआ है। कुछ साथियों का पहले, क्योंकि कुछ साथी बकाया रह जाते हैं, हर डिस्ट्रिक्ट में आपको पता है कि एक दो बार में बिल पास किए जाते हैं, एक बार में सभी का नहीं होता है। तो दोस्तों देखो अब तक इन तीन ज़िलों के लिए तो खुशखबरी मिल चुकी है। बाकी दोस्तों आरएलडीसी वालों के बारे में बात कर लेते हैं तो उनके देखो बिलों को रोक लिया गया है, जिन्होंने तीन महीने का टेक्निकल कोर्स यानी कि RLDC course नहीं कर रखा है या फिर उनके RLDC course का ऑप्शन आया है तो देखो उनको RLDC course करना अनिवार्य है, नहीं तो आपका बिल नहीं बनेगा। और दोस्तों अब शुरुआत हो चुकी है बिल पास होने की और पेमेंट की भी जल्दी होगी, तो उसके बारे में देखो आगे बात करेंगे। बाकी जिन्होंने अभी तक RLDC course नहीं ज्वाइन किया है तो वो जल्दी से ज्वाइन कर ले, ताकि अब बिल पास होना शुरू हो चुके हैं तो आपके भी बिल पास हो सके। बाकी अब दोस्तों पेमेंट को लेकर बात कर लेते हैं। सबसे बड़े प्रॉब्लम पेमेंट को लेकर है, क्योंकि दोस्तों देखो बिल तो पास होने के बाद में पेमेंट का ही इंतज़ार रहता है सभी साथियों को, क्योंकि अभी के टाइम पर पेमेंट का बहुत मायना है दोस्तों, क्योंकि बहुत साथी बाहर कोचिंग कर रहे हैं, बाहर कुछ एग्जामों की तैयारी कर रहे हैं कुछ साथी, तो उनको पेमेंट की ज़्यादा आवश्यकता रहती है। तो पेमेंट क्यों नहीं आ रहे हैं, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है, क्योंकि दोस्तों चार घंटे इंटर्नशिप भी कर रहे हैं, चार घंटे हमारे गवा भी रहे हैं, लेकिन पेमेंट टाइम पर नहीं मिल रहा है, तो वह चार घंटे किस काम के। तो दोस्तों देखो चार चार महीनों का पेमेंट रुका हुआ है। आपको पता है नागौर डिस्ट्रिक्ट का मार्च से ही पेमेंट नहीं आ रहा है, तो मार्च, अप्रैल, मई और जून का पेमेंट चार महीनों का पेमेंट हो चुका है। और दोस्तों अब जुलाई के भी जल्दी बिल पास होने वाले हैं, लेकिन पेमेंट की कोई खबर नहीं है। तो दोस्तों आपको एक बात बता दें कि दोस्तों को आपको एक साथ मिलकर वन एट वन पर ज़्यादा से ज़्यादा शिकायत करनी है। अगर दोस्तों आप एकजुट होकर वन एट वन पर शिकायत करते हो तो ये गारंटी के साथ कहता हूँ कि इस वीक में ही आपका पेमेंट डलना शुरू हो जाएगा। कुछ साथी सीरियस नहीं लेते हैं इस बात को कि वन एट वन पर शिकायत करने से कुछ नहीं होता। दोस्तों वन एट वन पर शिकायत करने से बहुत कुछ हो सकता है अगर आप एक साथ, अब बात मान के चलो दोस्तों, आप 11 और 12 बजे के बीच में दबा के वन एट वन पर शिकायत करो ताकि आपका पेमेंट जल्दी से आ सके। कुछ साथी ऐसे हैं कि वन एट वन पर शिकायत करने से कुछ नहीं होता, तो दोस्तों ये आपकी गलतफहमी है। अगर आप ऐसा सोचते हो तो आप बैठे रहो, आपका पेमेंट ऐसे नहीं आने वाला है। आपको वेट करा सकते हैं, महीना भी लगा सकते हैं दोस्तों पेमेंट आने में। तो आप वन एट वन पर एक साथ अगर शिकायत करते हो सभी दोस्त तो आपका पेमेंट जल्दी आने की संभावना है। बाकी हम इसका कोई फिक्स डेट तो बता नहीं सकते दोस्तों। रोज़गार कार्यालय का काम है बिल पास करने का, वह बिल पास करके ट्रेजरी के पास भेज देते हैं और ट्रेजरी का काम है आपको पेमेंट देने का, आपके बैंक खातों में पेमेंट डालने का। तो दोस्तों वन एट वन पर पेमेंट को लेकर इतनी शिकायत दर्ज करवाओ ताकि दोस्तों आपका पेमेंट जल्दी से आ सके, यही कहना चाहेंगे दोस्तों। क्योंकि देखो अकेले का ये काम तो है नहीं कि अकेला ही वन एट वन पर शिकायत दर्ज कराएगा और सभी का पेमेंट आ जाएगा, ऐसा तो हो नहीं सकता। जब तक आप सभी एक साथ वन एट वन पर शिकायत नहीं करोगे तब तक आपका पेमेंट जल्दी आने वाला नहीं है, आपको वेट ही करना पड़ेगा। बाकी दोस्तों जुलाई की बात करें तो जुलाई का बिल कब से पास होना शुरू हो रहा है, तो देखो बिल तो पास होना शुरू हो चुके हैं, अब जून के भी स्टार्ट हो चुके हैं। एक दो दिन से सन्नाटा छाया हुआ था लेकिन अब बिल पास होना शुरू हो चुके हैं। तो दोस्तों अब ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा क्योंकि पेमेंट को लेकर देखो पेमेंट को लेकर ज़्यादा निराश हो रहे हैं साथी, बहुत से साथी कमेंट कर रहे हैं कि पेमेंट कब आएगा कब आएगा। तो दोस्तों देखो इसकी तो कोई फिक्स डेट बता नहीं सकते कि इस तारीख को पेमेंट आ जाएगा। बाकी हाँ बिल पास तो रोज़ रोज़ हो रहे हैं और जुलाई के भी आपको फर्स्ट वीक में शायद कुछ खबरें मिल सकती हैं सितंबर के में। तो और इसके अलावा देखते हैं दोस्तों कब तक आएगा, कब तक कितना वेट कराना पड़ेगा। कि हाँ दोस्तों ये तो कह सकते हैं कि जब भी पेमेंट आएगा ना तो यार एक तरह से धमाका ही होगा। तो हमें भी इंतज़ार है यार क्योंकि पेमेंट बहुत दिन हो गए आए हुए। तो दोस्तों आप वन एट वन पर शिकायत दबा के शिकायत करो ताकि आगे दबाव बन सके और आपका पेमेंट जल्दी से भिजवा सके। हमें भी इंतज़ार है दोस्तों कि वह खुशखबरी आपको कब सुनाए कि पेमेंट आज इन ज़िलों का आया है। तो दोस्तों आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा वन एट वन पर ज़्यादा से ज़्यादा शिकायत करें और अपनी अटेंडेंस को चेक करते रहे। जुलाई की अटेंडेंस में अगर सेंड बैक आया है तो उसे क्लियर करवा के वापस से अपलोड करें। बाकी दोस्तों अब रोज़ रोज़ आपको बिल पास की अपडेट मिलती रहेगी क्योंकि अब बिल पास होना शुरू हो चुके हैं तो अब बिल पास होते रहेंगे। बाकी आप पेमेंट को लेकर वन एट वन पर शिकायत नहीं करोगे तब तक आपका पेमेंट जल्द आने वाला नहीं है। बाकी दोस्तों आज की तो यही अपडेट है बिल पास को लेकर और पेमेंट को लेकर, क्योंकि चार महीनों का पेमेंट सभी साथियों का रोका हुआ है। बाकी दोस्तों इस वीडियो में यही अपडेट है। वीडियो जरा सा भी अच्छा लगा हो तो यार अपने साथियों तक भी शेयर करो ताकि वह भी वन एट वन पर ज़्यादा से ज़्यादा शिकायत कर सके। और इसके अलावा दोस्तों आप बेरोजगार भत्ते के अपडेट के पाने के लिए आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से भी ज्वाइन हो सकते हो, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत दिल से धन्यवाद। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट बेरोजगार भत्ते की अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय।